नमस्कार दोस्तों एक वाफिर वानाइट फाइच चैनल में आपका स्वागत है आज मिले किया आपके लिए डबली रिंफोर्स बीम जो हमारी नेक्स यूनिट है कैसे डिजाइन करते हैं इसका बेसिक इंट्रेक्शन जान लेते हैं तो प्लीज चैनल को लाई तो एक में टेक्स यूनिट तो आज से बहले में लिमिट इस्टेर में पड़ाया आपको इसी बेसे हमारे हैं कंसेट है हम क्या क्रते ने? ग्रिष्ट में और कॉल को तो युझा निय्कार ते मितन sìdō नोन दोनों में हमारे एंफोर्समेंट डाली जाती है हमारा डबली is a architectural restriction when there is architectural restriction depth of the section then there is necessity is stand is the compression zone and then steel is provided compression zone मतलब जब आपका architectural restriction हो कि आपको क्या कर रहा है सपोज आपने एक beam बनाई आपका उसमें जो reinforcement required है वो number of bar कितनी लग रही है छे लेकिन architectural का जो size दे रखा उसके हिसाब से आपकी beam में तीनी बार लग रही है तो आपको तो आप number of bar को कम नहीं कर सकते ना क्योंकि उससे आपकी building की strength कम हो जाएगी तो आप क्या करोगे आपकी building की strength भी कम नहीं हो है ना तो आप क्या करोगे अपर पोर्ट्शन जो compression zone वहां पर भी आप क्या करोगे steel को provide करोगे तो आपका जो architectural ने जो size दिया था वो भी आपका same रहेगा है और आपकी जो beam की strength है वो भी कम नहीं होगी है तो जब architecture restriction हो तब आपका क्या कर सकते हैं डबली reinforcement क्या कर सकते हैं डिजाइन कर सकते हैं second point में यहां पर discuss करोंगा if there is any requirement for increasing stiffness of the member ठीक है stiffness मतलब होता है किसी भी building की कठोड़ता मतलब किसी भी section की कठोड़ता मानके चलों क्या करोगे आप उस member की hardness को बढ़ाओगे ठीक है stiffness को बेसिकली जंदी में नहीं होते कठोड़ता होते कोई भी मेंबर आप बना रहे हो hard होना चाहिए dance होना चाहिए उसकी strength क्या होनी चाहिए अच्छी होनी चाहिए तो अब उसकी strength को increase करती है डबली reinforcement beam third point हमारे यहां पर आता है to make the member ductile where the seismic load is high it is found that compression steel make the member ductile मतलब आप क्या करोगे अपने member को ductile बनाओगे किसलिए बनाओगे ताकि आपका सिस्मिक लोड आते हैं या सिस अर्थ कोई जो आते हैं आपके उनके उनसे प्रिवेंट करने के लिए सपोज आपका अर्थ कोई का रहा और आपके building ductile नहीं है तो क्या हो जाएगी suddenly गिना start कर देगी तो आपका member क्या हो सेंट्रिक लोडिंग से सब्जेक्टि मलब आपके member में क्या रहा हो बैंडिंग की condition जन्रेट और यह तो जब बैंडिंग आती है किसी भी मेंबर में तो आपके member को क्या होना चीए डबली होना चीए ताकि उसकी कोई स्टेंद क्या हो अच्छी हो बैंडिंग में उसमें कोई तरह का डिफ्लेक्शन जन्रेट ना हो कि चलो सबसे पहले में यहां पर आपको यहां पर जो बना के दिखा रहा हूं इसका स्ट्रेस ब्लॉक डाइग्राम इस डाइग्राम को कंप्लीटली आप अच्छे समझेगा क्योंकि इस डाइग्राम से लेटर जितने भी फॉर्मुले हैं जितने भी टाइप के कैसे में कैलकुलेट करेंगे मूमेंट एम लीमिटिंग ठीक है तो प्लीज धान से देखिएग यह हमारा जो में फॉर्स डाइग्राम में यहां पर बना रहा हूं आपको यह हमारा क्या है एक में डाइग्राम में जिसमें में यहां पर सो करूंगा यह हमारी न्यूटर लेक्स है ठीक है यह हमारा कंप्रेशन जोन है तो डबली का मनलब क्या होता जिसमें टैंस और कंप compression zone में यह लागम है ऑप यह सी और आसरी कहला होता है wondering in compression zone और स्टों तेंशंब का एक्षी है एक्नेट्रल एक्सेस डब्त और यहां कि ये किया है ऑपे आपकी ूबरल डेपट एफेक्टिव डैपकी भी इंगि अइसके बाद आप कि इसके बाद यह बना रहा है, मैं सबसे पहले इसको आपर कंशिडर कर रहा हूं कि इसका ट्रेडिस्नल साइज में बना रहा हूं बीम का कि ऐसे ट्रेडिस्नल जो सिंग्लिर इंफोर्स विम हमारे यूज होती है उसका बीम सेक्शन था पर नद इकना पर दिखा रहा हूं इसको क्या करेंग रजिस्टेंस और इसको मैंने डिजाइन किया तो अगर मैं इसको डिजाइन करता हूं तो इसके लिए इसके डाइग्राम बनेगा यह कुछ ऐसा बनेगा कॉंक्रीट की केस में जो लिमिट मैंठर्ड जो एजंशन है और क्या बोलता है कि जो आप तो इसके बाद आपका यहां पर मैं दिखा रहा हूं सीवर सीटू सीटू आपका क्या है कंप्रेसिव फोर्स है आपका कंप्रेसिव फोर्स है कंप्रेसिव फोर्स है कंप्रेसिव फोर्स है कंप्रेसिव जो भी आपकी कंप्रेसिव जोन में मैंने इस्टिल डाली उसका जो कंप्रेसिव फोर्स होगा मैंने बोला सीटू और सीवन हमारा क्या ह कोंक्रीट है हमारी सीवन हमारा किया है जू कोंक्रीट पहले से नमें प्लेस है उसका कम बसे वोर MOUSE समझ में में आगा है रीट यह दिखा रहा है प builder क्यूंकि जो आपके तो 저ॉ मैंणे से ने उसमें 0.4 इंस गूए पहले दजाइन किया तो मैं र विर एक स्क्र भी tapping हिस्ट्रेस राशे आपको समंझ में रहा होνε कर नीचे में इहां हमारा क्या है तैंसाइल फोड कमरों चस्थरस हुड झाले का टेंसंड चाहं चा यहां तो तो यहां पी आपकी मैंने concrete को सोर निकर रखा कि यहां पर लोड ले रहा है जो चैनल फोर्स आपका 0.87 fy ast ठीक है एस्टी 1 हो जाया आगा ओ ठीक है अब आप क्या कर रहे हो यहां पर मैंने क्या किया है सेकंड्र आइ मैंने क्या क्या कर रहा है इसी डाइग्राम का वैस्टी अबर जगे नहीं थी अब मैं क्या कर रहा हुँझगो असफूट का। इसको कि पयां कर रहा हुझ तो यह बैलाने क्या है जाया गा मुझे डावल dû बनाना और तो जितना इस्टील मैंने मेरा मेरा Tension Zone में उतना स्टिल मेरा किया कंप्रेशन जोन में तो फस्ट में मुझे AST1 मिल ला था तो जो मैं Balance Section डिजाइन करहूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा AST2 क्योंकि जो मेरा First Diagram जो उपर है वो AST मुझे निकालना है तो AST2 यह स्ट 1 और यह स्ट 2 दोने निकालना पड़ेगा न तो जो बैलेंस सेक्षन में डिजाइन कर रहा हूं तो इसी एरिया है सब्सक्राइब कम्प्रेशन जोन में एस्ट एरिया इस्टीटंग यह सब्सक्राइब कर दिखा दिया अपको यह डैप्ट आपकी से में निए माईनज द्स डिट एस आपका क्या कमें जीफ्लिव गभर है इन पर का जू पर का जुए कबर अपका ठीक के और यहाँ पर यहां पहें पर जो कर रहांगा आपको यह ओबर अब्रॉल डेप्त एसकी ओवर यह इफेक्टिव डेप्त ठीक है इन फोर्समेंट के सेंटर आपकी शरीया उसके center line और वाले portion तक कि दिस्टेंसित हों अब होती है तक है इसके बाद यहां पर इसका डाइगराम बना रहा हूं कि अब आपका क्या है compression zone में भी यहां पर आपको इस्टील है आप तंसल जोन में है स्युवाइन इस डिजाइन तो क्याइब क्या है सी यू-टू आपका आपका शुचक कंप्रेश्टम्ड इससी दौर्स टैल इस तील इस तील के दार जो इससी यू-टू हो गया और बाटम पॉर्से में आपका टी यू-टू इससे आपका टू लिग दिया तो ती यूटु मैंने यहां पर लिखा दिया अप देखो आप कोई मुझे जो फॉस्ट डायग्राम है मुझेंट और रजिस्टेंस तो जब सिंग्ली रिंफोर्स्मेंट आपको डिजाइन करोगे तो आपका जो डाइग्राम है दो गहिए यहां आपक आपको सिंग्ली रेहने लिखा है इसको किण्व रस जिस्ट वर सिल यहां पे आपका यहां लिमिकी मिटिंग निकाल होगे फिर आप एम्यू टू न कहलोगे तब आपको क्या मिलेगा है तोटल मुव्मेंट और जिस्टेंज मिलेगा एम्यों मिलेगा ठीक है चलो बात करते हैं यहाँ पे कंप्रेसिव फोर्स इकल्ट्यक्षय गया होता हमारा अब डबली है तो टेंसाल में भी स्टील है है कम्रेसन में 20 तो इस फोर्स दो दो होंगे अर्श होंगे तो सिवन हमस्पर्स सिवन प्लस सी यू टू ठीक है टीव कल टो दो प्लस तो सीवन की बात करते हैं कर सीवन मतलब जो हमारा है क्मप्रेसिड फोर्स छाजिस्टिट जो मैं कंत्रिबिटेट की स्की तरह कॉंक्रेट के दौरा तो इसकी वालीउ यह कॉंक्रेट के लिए 0.3 FC के बी एक्सिए और जो हमारा मैंने क्या बहुत है कि डबली में हमने के प्रेशों जो भी स्टील प्रोवाइड किया है उसके लिए इस्टेम स्टेल का इन चुन में ठीक है टीड़न की वैल्यव की आपका एंसाल फोसे टेंसाल फोर्स केवतागा जीरो प्वाइट सेवन एफ आएईस्टी वन तो टी यू टुप भी आपको मिल जाएगा ज़रो पॉएटसेवन अफवाई एएस्टी टू एजस जो को एस्ट वन आपका क्या होगा जो एजस सिंग्ली रिंफोर्स मैंने डिजाइन किया था एस्ट टू कहां से मिलेगा आपको जो मैंने आपको एज़ बैलेंस सेक्षन डिजाइन करके दिखाया था थीक है तो अगर हम एक्चुल नुट्रल एक्स निकालें कि डैप् लेगा हमको तो मैंने क्या किया थे इस एकल लटो प्लस टीयू टू इस इकला टीयू फ्लस टीयू थी यू टू इन दोनों से मिलके बनाया ना आपका तीए ठीक है तो तीवन जो आपका टीवन है उसकी वैल्यू क्या आपके 0.87 Fy AST1 प्लस 0.87 Fy यह उपर मैंने लिखा है Fy AST2 इस इकल टू जो आपका Compressive Force in Steel के कारण है और Compressive Force in Concrete के कारण है दोनों लिख दी C1C2 के लिए तो यहां पर मैंने क्या किया 0.87Fy दोनों में चल ले तो मैंने common ले लिया और उपर क्या बचा मेरा AST1 प्लस AST2 में बचा मैंने इनको ब्रैकेट में ले दिया क्यूंकि मैंने 0.87Fy मैंने common ले लिया था इधर मेरे पास क्या बचा 0.3fc के xub भी ठीक है जो FSC ASC वाली वैल्यों मैंने इससाइड ले ले ली थी तो प्लस के तो माइनिस में आ गई अम जब आपका एरिया ओप स्टील कि एसटी वन प्लस एसटी आपका मिलके क्या बन गया एसटी कम्प्लीट जो एया अप स्टील ठीक है तो जब एसटी बन गया तो यहां पर क्या बचा उपर और यहां पर मैंने एक्सियू को अलग कर दिया तो एक्सियू अपॉन डी मेरा अलग हो गया यानि मैंने एक्च्वल न्यूट्रल एक्सिस की डैप्त निकाल लिए सिंपन तो यह सारा खेल आपका डाइग्राम का प्लीज डाइग्राम को देहन से देखिएगा एस्टी वन इन कॉंक्रिट एड़ लेवल ओ कंप्रेसिव इसक्रिंट तो यह वैलियू आपको या तो आपको टेबल से मिल सकती है टेबल में आपको जैसे डी-डैस अपॉन्ट डी करोगा जो भी इस्टेवल से कंपेर करो गे तो मूमेंट अब रजिस्टेंस अग बात करते हैं movement of resistance कैसे निकलेगा moment of resistance केल्कूलेट करने के लिए हुआ हुँ हमारे तीन टाइब के सैक्षन होते हैं वैले Dansies सेक्षन अंडर हैं और फॉर्समें बात करने बैसे क्षन की बैलन्स सेक्षन struggling मैं में हमारा क्या हो सकता है कोंक्रीड के कैभासिटी और इस्टील के कैभाय कि दोनों की बराबर होगी यानि दोनों क्या होंगि सेम टाइं पेल होंगी इच्ट पाइं प्रीयों सें टाइंञरे सेक्षिन में नेक्भर मैंने कंसीडर किया इसको हुप ठीक है तो कंसिडर किया मैंने कंप्रेसिव फोर्स को तो कंप्रेसिव फोर्स हमारा क्या होता है सी युवन इंटू जैट वन प्लस सी यू टू इंटू जैट टू क्योंकि सी यू और सी यू टू हमारा क्या है दोनों एक स्टील के कारण है और दूसरा हमारा कौन सा है कॉंक्रेट के कारण है तो दोनों को मैंने किया तो लिब्राम आपको पता है डी माइनस 0.4 टू एक्स यू तो कॉंक्रेट के लिए जो होती है हमारे सी यू एन की वैल्यू है 0.3C FC के एक्स भी ठीक है सी यू टू एनि जो इस्टील है कंप्रेशन में डब लिए तो एफसी एस्ट डी माइनस डी यह फॉर्मला मरब बन के आता है तो यह बेसिक है मतलब आप समझ सकते हो इन चीजों को ठीक है और वीडियो को लास्त तक देखते रहेगा क्योंकि अगर आप इस चीज यहां से द दो एं टी वन और टी टू तो मैंने क्या गा टी वन इंटू जैडवन प्लस टी टू इंटू जैड़ टू को है कि तो यहां पर हमारा जो टैंसल फोट ऑटाया जो पन डिट शेवन एफ यह एस्ट यह पहले बें आज जब हमने सिंग्ली रिन्फोर्समिन पड़ी ती लिम बड़ रहे हैं T1 और T2 दो बार लेना पड़ा है एक तो हमारा जो पहले से है मतलब जो टेंसाल जोन में एक हमारा compression zone में जो steel है उसके कारण टेंसाल फोर्स होगा कुछ है तो अगर हम complete अएनल लिम सब्सक्राइब के लिए हमने सबसे पहलें लिम तन निकालने के लिए के लिए टेख्स अपों डी 1 मानेसज जरो फॉइंट 4 टू एक्षेपों डी बीदी स्काइर आपको पता है आप कोन से वेल्यू कैसे निकल दी कोई मैं बात करते हैं इसाथ में यहाँ पर मुट्टू कैसे निकलेगा ì Lindsay आपको कैसे निगलेगा आपका कोश्यन में एक वैली दी होगी Uhmไป एपलाइड दे रखा होगा आपको कोश्यन में तो आपकोμवर आपको आपको में एपलाइड अगर दे रखा होगा तो आपकोकी से निगलेगा मूल इंड माईनस Mure तो यह वैली कैके में दी होगी ठीक है तो M8 आपने निकाल दिया है अब बात करते हैं अगर अब नहीं नहीं दे रखा है यह नहीं दे रखा तो अब 68 कैसे निकालोगी इसके बत करूंग में कैसे निकालोगी तो मुट्व को निकालने के लिए सिंपर आपका फॉर्मला हो जायागा मुट्व इकॉल टू सब्सक्राइब निकालोगी महां से अब बात करता हूं कुछ इंपर्टेंट स्टेफ हैं जो आपके नुमेर का प्रॉब्लम में सॉल्व करेंगे अगर आपके कुछ वैलियू इस गीविन होंगी सबसे पहले आपको क्वेश्चिन में सॉल्व करने के लिए एक को सॉल्व करोगे फिर आपको जरूत पढ़ेगी ऐक स्टूम एक्स अपनदी अब एक्सियू की वैल्यू क्या होती है आपको फॉर्मुला या तो जो इसको एक्सवे अपन डी को मैं क्या करूंगा सपोज आपको क्या है एरिया आपश्टील निकालना है ठीक है एरिया एस्ट वन और एस्ट टू को एड़ करोगे तब ही तो complete एस्ट मिलेगा यह निकालना है तो एस्ट वन आप यहां से से ख्लकुलेट करोगे ठीक है एकसे अपन विकोगे एक सिर्फ चो होगे तो आपका एस्ट वन निकल जाएगा ठीक है और एक एरिया प्सट इमेहा होगा तो एस्ट वन आपको मिल गया एस्ट टू आपको दे रखा होगा दोनों को एड़ गड़ दो complete area of still मिल जाएगा दूसरा अगर उसके साथ साथ आप उसने पूछा कि आपको moment of ultimate moment भी निकालना है तो moment के लिए आपको क्या करना पड़ता था mu limiting प्लस mu 2 mu limiting आप इस formula से निकालोगे अब बात करते है mu 2 कैसे निकलेगा जब आपका applied नहीं दे रखा होगा तो आप FSC, ASC करोगे d minus d dash और आपका mu 2 निकल जाएगा ठीक है तो mu 2 निकालने के बाद आप क्या करोगे mu equal to mu limiting प्लस mu 2 दोनों को add कर दोगे तो आपका complete mu मिल जाएगा ठीक है तो यह important step है अब जो ASC 1 मैंने बोला ना आपको question में उसने पूचा कि ultimate moment find करना है और area of steel निकालना है area of steel जब भी आप double E के लिए करोगे तो आपको ASC 1 भी निकालना पड़ेगा 2 भी निकालना पड़ेगा हो सकता question में उसने एक area of steel दे रखा हो तो आपको YouTube लाता रहूं बेल आइकन को जरूर प्रेस की जड़ेगा